नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग स्कंदगुप्त नाटक देख रहे हैं। स्कंदगुप्त नाटक का पहला अंक है और पहले अंक का जो पहला दृश्य है वो हम लोग पिछले वीडियो में देख चुके हैं। इस वीडियो में पहले अंक का हम दूसरा दृश्य देखने वाले हैं। तो चलिए देर न करते हुए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ जो है दृश्य आपका बदल जाता है। दृश्य क्या हो जाता है? पट परिवर्तन, दृश्य बदलता है। अब ये दृश्य कहाँ का है? तो कुसुमपुर के राज मंदिर में सम्राट कुमारगुप्त और उनके जो परिषद है यानी सभापति, अरे सभा में जो लोग बैठते हैं, तो उनका दृश्य यहाँ पर दिखाया गया है। यानी कुसुमपुर के राज मंदिर का जो है दृश्य है जिसमें कुमारगुप्त और उनके परिषद हैं। यहाँ देखिए धातुसेन। धातुसेन के बारे में अगर मैं बता दूं तो ये सिंहल का आ, सिंहल का जो है आप उन्हें कह सकते हैं कुमारदास, इनका कुमारदास नाम है, ठीक है। क्या नाम है? तो कुमारदास सिंहल का राजकुमार इनको कह सकते हैं, आ, कह नहीं सकते है, ठीक है। तो ये सिंहल के राजकुमार, ध्यान देना, ये क्या है? सिंहल के राजकुमार हैं। इनका नाम कुमारदास है, धातुसेन भी इनको कहा जाता है। तो धातुसेन कहते हैं, परम भट्टारक आपने भी स्वयं इतने विकट युद्ध किए हैं। कह रहे हैं कि धातुसेन कहता है कि परम भट्टारक आपने भी स्वयं इतने विकट युद्ध किए हैं। मैंने तो समझा था कि राज सिंहासन पर बैठे बैठे राजदंड हिला देने से ही इतना बड़ा गुप्त साम्राज्य स्थापित हो गया था, परंतु ऐसा नहीं है। धातुसेन जो है कुमारगुप्त की जो है प्रशंसा में कह रहा है कि परम भट्टारक यानी कुमारगुप्त को कहता है कि आपने भी स्वयं इतना विकट युद्ध किए हैं, मैंने तो ये समझा था कि रस राज सिंहासन पर बैठ के और राजदंड हिला दिया और इतना बड़ा जो है गुप्त साम्राज्य बना लिया, स्थापित कर लिया, परंतु ऐसा नहीं है। आज मुझे युवराज बन करके ये फील हो रहा है। धातुसेन नहीं तो कुमारगुप्त कहता है, हंसने लगता है बात सुन करके और कहता है तुम्हारी लंका में अब राक्षस नहीं रहते, तुम्हारी लंका में अब राक्षस नहीं रहते क्या? क्यों धातुसेन, क्या इस लंका में जो है अब राक्षस नहीं रहते? तो धातुसेन कहता है राक्षस यदि कोई था तो विभीषण। कह रहे हैं कि अगर कोई राक्षस था तो वो विभीषण ही राक्षस था। और बंदरों में भी एक सुग्रीव हो गया था, और बंदरों में अगर कोई राक्षस, राक्षस था तो वो था सुग्रीव। दक्षिणापथ आज भी उनकी करनी का फल भोग रहा है, और ये दक्षिणापथ आज भी उन्हीं लोगों की करनी को आज क्या कर रहा है, करनी का फल भोग रहा है, धातु सेन कहता है। परंतु हाँ, एक आश्चर्य की बात है कि महामान्य परमेश्वर परम भट्टारक को भी युद्ध करना पड़ा। रामचंद्र ने तो सुना था जब वे युवराज भी न थे तभी युद्ध किया था, और सम्राट होने पर भी युद्ध। फिर कह रहा कि एक चीज़ आश्चर्य की बात है कि आप जो है आपको युद्ध करना पड़ा। रामचंद्र तो सुना है कि वो जो है युवराज भी न थे तब भी युद्ध किए थे, और सम्राट हो गए तो भी। अब आगे कह रहे हैं कि कुमारगुप्त कह रहे हैं, कुमारगुप्त को मैं बता दूं ये राजा हैं, ठीक है, कहाँ के राजा हैं तो आप इनको यहाँ राजा कह रहे हैं, पुत्र पिता हैं उनका स्कंदगुप्त का और पूर्वगुप्त का, ठीक है, मगध के, मगध साम्राज्य के ये जो है राजा हैं। तो ये कह रहे हैं कुमारगुप्त की युद्ध तो करना ही पड़ता ना, युद्ध तो करना ही पड़ता है, अपनी सत्ता को बनाए रखने के लिए युद्ध आवश्यक है। कुमारगुप्त कहते हैं कि युद्ध तो करना ही पड़ता है ना, क्योंकि अपनी सत्ता को बनाए रखना है तो फिर युद्ध आवश्यक है। धातु सेन, अच्छा, तो स्वर्गीय आर्य समुद्रगुप्त ने देवपुत्रों तक का राज्य विजय कर, विजय किया था। कह रहे हैं कि तब तो जो आपके पिता स्वर्गीय आर्य समुद्रगुप्त थे, उन्होंने भी तब तो देवपुत्रों का राज्य विजय किया होगा, सो उनके लिए परम आवश्यक था, तब तो उनके लिए आवश्यक रहा होगा। क्या पाटलिपुत्र के समीप ही वह राष्ट्र था? क्या वह राष्ट्र पाटलिपुत्र के समीप ही था? तो कुमारगुप्त कहता है अच्छा, अच्छा भी बाली की सेना में से कोई बचे हुए हों, अच्छा भी बाली की सेना में कोई बचे हुए हों। धातु सेन, परम भट्टारक की जय हो। बाली की सेना न थी, बाली की कोई सेना नहीं थी, और वह युद्ध न था, वह युद्ध न था। जब उसमें लड्डू खाने वाले सुग्रीव निकल पड़े तो फिर क्या बात है। कह रहे हैं कि बाली के पास कोई सेना न थी और वह युद्ध न था। जो युद्ध बाली के साथ हुआ था वो युद्ध न था, उसमें तो अब लड्डू खाने वाले सुग्रीव निकल गए तो बात ही कुछ अलग है। कुमारगुप्त कहते हैं कि क्यों? धातु से उनकी बड़ी सुंदर ग्रीवा में लड्डू अत्यंत सुशोभित होता था। अब कह रहे हैं कि जो सुग्रीव थे, ये रामायण से थोड़ा सा जुड़ा गया है यहाँ पर, तो ये कहते हैं कि धातु से कि उनकी जो गर्दन है उसमें लड्डू बड़ा सुशोभित होता था। और सबसे बड़ी बात तो थी बाली के लिए कि उनकी तारा का मंत्रित्व सुना है, सम्राट स्त्री की मंत्रणा बड़ी अनुकूल और उपयोगी होती है, इसलिए उन्हें राज्य की झंझटों से शीघ्र छुट्टी मिल गई। इसीलिए उन्हें जो है राज्य की झंझटों से क्या हो गई, छुट्टी मिल गई। परम भट्टारक की दुहाई, एक स्त्री को मंत्री आप भी बना लें। और परम भट्टारक कुमारगुप्त से मैं दुहाई करूंगा कि वो भी एक स्त्री को मंत्री बना ले। बड़े बड़े दाढ़ी मूछ वाले मंत्रियों के बदले उसकी एकांत मंत्रणा कल्याणकारी होगी। और ये बड़े बड़े दाढ़ी मूछ वाले जो मंत्री हैं उनके बदले वो अकेले ही जो मंत्रणा, जो रणनीति, जो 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 ज्ञान देगी, जो बात बताएगी, जो रणनीति बताएगी, वो शायद कल्याणकारी होगी। कुमारगुप्त कुमारगुप्त हंसते हैं, हंसते हुए बोलते हैं, लेकिन पृथ्वी सेन तो मानते ही नहीं। कह रहे हैं कि लेकिन पृथ्वी सेन तो मानते ही नहीं। कुमार मात्य के ये मंत्री हैं, कुमार मात्र इनको भी कहा जाता है कुमारगुप्त को, और, और पृथ्वी सेन जो है कुमार मात्य कहे जाते हैं। ठीक है, ये मंत्री हैं, तो इसीलिए कह रहे हैं कि कुमार मात्य यानी पृथ्वी सेन तो मानते ही नहीं है, तो फिर कैसे मैं बना लूँ। तो <laughs> धातु सेन कहते हैं कि तब मेरी सम्मति से वे ही कुछ दिनों के लिए स्त्री हो जाए। तो मेरी सम्मति इसी में है कि जब अगर वो नहीं मानते हैं कि एक स्त्री रखा जाए तो वही कुछ दिनों के लिए स्त्री बन जाए। क्यों कुमार मात्य जी? तो कुमार मात्य वहीं पर बैठे हैं, यानी पृथ्वी सेन, उन्हीं का दूसरा नाम कुमार मात्य भी है। ठीक है, उनको कुमार मात्य कहा जाता है, मंत्री हैं। और पृथ्वी सेन भी उनका नाम है और कुमार मात्य के नाम से संबोधित भी कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर कर दिए कि क्यों कुमार मात्य जी, तो जब जब पूछा गया, पूछ लिए पृथ्वी सेन से, तो पृथ्वी सेन कहते हैं पर तुम तो स्त्री नहीं हो जो तुम्हारी सम्मति मान लूँ। कह रहे हैं कि जब तुम कह रहे हो कि स्त्रियों की बात मान लिया जाए, तो तुम तो धातु सेन, तुम तो पुरुष हो, तो तुम्हारी बात हम कैसे मान ले, तुम तो स्त्री नहीं हो जो तुम का, जो कह दो वो मान लिया जाए, स्वीकार कर लूँ।
तो इस बात पर कुमारगुप्त हंसता हुआ हंसता है, कहता हाँ हाँ ये तो बात सही कहे, तुम स्त्री तो हो नहीं कि तुम्हारी बात मान लिए। तो आर्य समुद्रगुप्त को विवश होकर, अब आर्य समुद्रगुप्त को विवश होकर उन विद्रोही विदेशियों का दमन करना पड़ा, क्योंकि आर्य साम्राज्य के समय से ही सिंधु के उस पार का देश भी भारत साम्राज्य के अंतर्गत था। जगत विजेता सिकंदर ने के सेनापति सेलुकस से उस प्रांत की मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त ने लिया था। तो वो इतिहास थोड़ा सा बताने लगते हैं कि कुमारगुप्त की क्यों समुद्रगुप्त को वहाँ युद्ध करना पड़ा था, क्योंकि भारत जो है सिंधु के पार भी था, तो उधर के जो है उधर का जो भारत का जो हिस्सा था सिंधु नदी से उस पार का, तो उधर का जो है विदेशी हथिया लिए थे, तो चूँकि उनको छुड़ाना भी था, तो इसीलिए जो है वहाँ युद्ध हुआ था, ये कुमारगुप्त कहते हैं। और चंद्रगुप्त ने भी सेलुकस से राज्य छीना था। फिर कह रहे हैं कि धातुसेन धातुसेन कहता है फिर तो लड़ फिर तो लड़कर ले लेने की एक परंपरा सी लग जाती है। फिर तो ऐसा लगता है कि लड़ाई लड़ करके और राज्य छीन लिया जाए, और ये एक प्रकार से परंपरा बन जाती है। उनसे उन्होंने छीना, उन्होंने उनसे छीना, और ऐसे ही लेते चले आए, और ऐसे ही उनसे वो छीने, उनसे वो छीने, उनसे वो छीन ले, ऐसे ही लेते चले आए हैं। उसी प्रकार आर्य आज भी हो रहा है। तो कुमारगुप्त कहते हैं कि ऊह, तुम समझते नहीं, तुम समझते नहीं, मनु ने इसकी व्यवस्था दी है। जो मनु हमारे पूर्वज थे ना, वो वो वही ये व्यवस्था दिए हैं, कुमारगुप्त कहता है। तब धातुसेन कहता है नहीं धर्मावतार, ऐसा नहीं, समझ में तो इतनी बात आ गई कि लड़कर ले लेना ही एक प्रधान स्वत्व है, संसार में इसी का बोलबाला है, ये मुझे समझ में आ गया। तब भटार्क भटार्क बोलता है नहीं तो क्या रोने से मिलेगा? अगर लड़के नहीं छीना जाए, नहीं प्राप्त होगा, लड़ाई से युद्ध से नहीं मिलेगा, तो क्या रोने से और भीख मांगने से कुछ अधिकार मिलता है? कोई अधिकार मिलता है? भटार्क के बारे में बता दूं, ये, ये भटार्क जो है कमला का पुत्र है, और ये जो है स्कंदगुप्त के खिलाफ जो है रणनीति बनाता है। ठीक है, तो तो इसकी आवाज़ देख लीजिए किस प्रकार की इसकी भाषा। नहीं तो क्या रोने से मिलेगा या भीख मांगने से कुछ अधिकार मिलता है? जिसके हाथों में बल नहीं उसका अधिकार ही कैसा, और जिसके हाथों में बल ही नहीं उसका अधिकार कैसा? और यदि मांग कर मिल भी जाए, अगर मांग करके अधिकार मिल भी जाए तो शांति की रक्षा कौन करेगा? तो फिर उसकी रक्षा कौन करेगा? उस उस राज्य में शांति कौन बनाए रखेगा?
तभी जो है मुदगल का प्रवेश होता है और मुदगल जो है प्रवेश करके बोलता है, मुदगल विदूषक है, तो ये प्रवेश करके बोलता है कि रक्षा पेट कर लेगा, उसकी रक्षा कौन करेगा। जब भट्टारक कहता है कि शांति की रक्षा कौन करेगा, तो मुदगल प्रवेश करता है और कहता है कि उसकी रक्षा पेट करेगा। कोई दे भी तो दे, कोई दे भी तो। अच्छे तुड़ीर, अच्छे तुड़ीर है, अक्षय कवच सब लोगों ने सुना होगा, परंतु उस अक्षय मंजूषा का हाल मेरे सिवा कोई नहीं जानता। इसके भीतर कुछ रख कर देखो, मैं कैसे शांति से बैठा रहता हूँ। पेट कर लेगा, पेट की पूजा कर दो मेरी। और वो फिर पदासन पर जहाँ उसका स्थान है वहाँ वो बैठ जाता है। तब पृथ्वी सेन कहता है, परब भट्टारक की जय हो, मुझे कुछ निवेदन करना है, यदि आज्ञा हो तो कहूँ। पृथ्वी सेन कहता है कि परम भट्टारक की जय हो, यानी कुमार गुप्त की जय हो। अगर कुछ आग, आ, मुझे कुछ कहने की आज्ञा मिले तो मैं कुछ कहूँ, मेरा एक निवेदन है। तो कुमार गुप्त कहता है कि हाँ हाँ कहिए। तो पृथ्वी सेन कहता है कि सिप्रा के इस पार साम्राज्य का स्कंधावार स्थापित है। कह रहे हैं कि जो सिप्रा नदी है उसके इस पार साम्राज्य का स्कंधावार स्थापित है। अब माल मालवेश का दूत भी आ गया है और मालव के राजा यानी मालव का दूत भी आ गया है कि हम ससैन्य युवराज की सहायतार्थ प्रस्तुत हों और कि हम जो है सेना के साथ वहाँ के युवराज की सहायता के लिए प्रस्तुत हो जाए। महानायक परदत्त ने भी अनुकूल समाचार भेजा है और महानायक जो सेनापति हमारे जो परदत्त हैं उन्हों भी उन्होंने भी इसके अनुकूल ही समाचार भेजा है। तब कुमार गुप्त कहता है, मालव का इस अभियान से कैसा भाव, कुछ पता चला? क्योंकि वह यह युद्ध तो जानबूझकर छेड़ा गया है। वो ऐसा क्यों करता रहता है, वो जानबूझ के युद्ध छेड़ लिया है। इधर देख रहा है कि हमारे यहाँ लड़ाई युद्ध चल रहा है, ठीक है, फिर उधर वो जानबूझ के युद्ध छोड़ दिया। तो पृथ्वी सेन कहता है कि अपने मुख से मालवेश ने दूत से यहाँ तक कहा था कि युवराज को कष्ट देने की क्या आवश्यकता थी, आज्ञा पाने ही से मैं स्वयं इसे ठीक कर लेता। ठीक है, कौन कह रहा है? पृथ्वी सेन। कुमारगुप्त महासंधि विग्रहिक, यानी कि एक संधि हुई थी तो उसको कहते हैं कि महासंधि विग्रहिक साधु, यह वंश परंपरागत तुम्हारी ही विधा विद्या है, ये वंश परंपरागत चलेगी, ये तुम्हारी ही विद्या है। तो तो पृथ्वी सेन कहते सम्राट के श्री चरणों का प्रताप है, सम्राट के श्री चरणों का ये प्रताप है। सौराष्ट्र से भी नवीन समाचार मिलने वाला है और सौराष्ट्र से भी एक नया समाचार मिलने वाला है, इसलिए युवराज को वहाँ भेजने का मेरा अनुरोध था। इसीलिए युवराज को वहाँ भेजने का मेरा क्या था, आपसे अनुरोध था। ये पृथ्वी सेन जो आज्ञा मांगा कि मैं आपसे कुछ कहूँ तो वो कहता है, भट्टारक बोलता है, सौराष्ट्र की गति विधि देखने के लिए एक रणदक्ष सेनापति की आवश्यकता है। एक सौराष्ट्र की अगर गतिविधि सौराष्ट्र के बारे में जानना है, देखना है, तो एक रण में दक्ष यानी युद्ध में प्रवीण सेनापति को भेजने की आवश्यकता है। वहाँ शक राष्ट्र बड़ा चंचल अथ च भयानक है और भयानक है, खतरनाक है, तो वहाँ कोई दूसरा जाएगा तो मार दिया जाएगा। तो एक सेनापति जो युद्ध में कुशल हो उसे भेजा जाना चाहिए। तो पृथ्वी सेन कहता है कि गूढ़ दृष्टि से देखते हुए, पूरा ध्यान से देखते हुए बोलता है, महाबलाधिकृत आवश्यकता होने पर आपको वहाँ जाना ही होगा। उत्कंठा की आवश्यकता नहीं है, इसमें उत्कंठा की आवश्यकता नहीं है, जरूरत पड़ेगी तो आपको वहाँ जाना ही पड़ेगा, पृथ्वी सेन कह दिया। तो भट्टारक बोलता है कि नहीं नहीं, मैं तो, तो कुमारगुप्त कहता है, महाबलाधिकृत तुम्हारी स्मरणीय सेवा स्वीकृत होगी, अभी आवश्यकता तो नहीं है, पर जरूरत होगी तो याद रखा जाएगा। धातु सेना, धातु सेन कहता है हाथ जोड़कर, यदि दक्षिणापथ पर आक्रमण का आयोजन हो तो मुझे आज्ञा मिले। यदि दक्षिण पथ पर आक्रमण, ठीक है, का आयोजन हो, यानी आक्रमण करने का योजना बने तो मुझे आज्ञा दिया जाए। मेरा घर पास है, मैं जाकर स्वच्छंदतापूर्वक लेटा लेट रहूँगा, सेना को भी कष्ट न होने पाएगा। मेरा घर जो है उधर पास में ही, मैं जाकर के स्वच्छंद पूर्वक उधर लेट रहूँगा और सेना को भी कष्ट न होने पाएगा। <laughs> और ये इस प्रकार से जो वो व्यंग करता है तो वो कहते हैं, सब हंसने लगते हैं ये सुन करके कि मतलब युद्ध है और ये जा करके सोएगा, सोने की बात कर रहा है। तो मुद्गल कहता है कि जय हो देव, पाकशाला पर चढ़ाई करनी हो तो मुझे आज्ञा मिले, और यदि पाकशाला पर युद्ध करना हो, चढ़ाई हो, यदि उधर लड़ाई लड़ना हो तो मुझे आज्ञा मिले, मैं भी उसका सर्वास्वांत कर डालूं। मैं उसका क्या कर डालूं, सर्वास्वांत, सर्वस्व अंत कर डालूं, सब कुछ नष्ट कर डालूं। तो फिर सब हंसते हैं और गंभीर भाव से अभिवादन करते हैं। एक ओर पृथ्वी सेन और दूसरी ओर भटार्क का प्रस्थान हो जाता है, यानी पृथ्वी सेन और भटार्क दोनों क्या हो जाते हैं, चले जाते हैं। कुमारगुप्त, कुमारगुप्त बोलता है, मुदगल तुम्हारा कुछ? तो मुदगल कहता है, महादेवी ने प्रार्थना की है कि युवराज भट्टारक की कल्याण कामना के लिए चक्रपाणि भगवान की पूजा की सब सामग्री वस्तु है, आर्यपुत्र कब चलेंगे? तो आर्यपुत्र कब चलेंगे पूजा करने के लिए? सारी सामग्री इकट्ठा कर ली गई है। ठीक है, कहती है कि महादेवी ने प्रार्थना की है, यानी देवसेन ने, सॉरी देवकी, महादेवी वही ना है, तो कह रहे हैं कि महादेवी ने प्रार्थना की है कि युवराज जो है, युवराज भट्टारक की कल्याण कामना के लिए चक्रपाणि भगवान की पूजा की सामग्री प्रस्तुत कर दी गई, तो आर्यपुत्र कब चलेंगे, तो आप कब चलेंगे, ये पूछा है उन्होंने। तो कुमारगुप्त हंस मुंह बनाकर बोलते हैं, आज तो कुछ पारसिक नर्तकियां आने वाली हैं, आज तो कुछ नाचने वाली नर्तकियां आने वाली हैं, अपानक भी हैं और अपानक भी हैं। महादेवी से कह देना असंतुष्ट न हो, नाराज न हो, कल चलूँगा, कल जरूर चलूँगा। समझा न मुदगल, समझ गया ना मुदगल क्या कहना है, ये जा कर के समझा देना, तो बता देना। तो मुदगल खड़ा होकर कहता है, परमेश्वर परम भट्टारक की जय हो, और कहता है उसके बाद फिर चला जाता है। धातु से वह चाणक्य कुछ भांग पीता था। धातु सेन फिर इतिहास की ओर चला जाता है और कहता है कि जो वो चाणक्य था, चंद्रगुप्त के राजा बनाया था, वो कुछ भांग पीता था क्या? उसने लिखा है कि राजपुत्र भेड़िए हैं। उसने ऐसा क्यों लिख दिया कि राजपुत्र, राजा का जो पुत्र है वो भेड़िए हैं, इनसे पिता को सदैव सावधान रहना चाहिए, और इनसे जो है अपने पिता को सावधान रहना, अरे इनसे अपने जो पिता हैं उनको अपने पुत्रों से क्या रहना चाहिए, सावधान रहना चाहिए। वो कुछ भांग पीता था क्या, ऐसा लिख दिया। कुमारगुप्त कहता है यही राष्ट्रनीति है। कुमारगुप्त कहता है कि यह राष्ट्रनीति है, तुम नहीं समझ सकते। अनंत देवी का चुपचाप प्रवेश हो जाता है, और तभी जो है अनंत देवी का क्या हो जाता है, प्रवेश हो जाता है। अब ये धातुसेन जो ये बात कहता है ये इस पर घटने वाली है। तो धातुसेन भूल गया, अब कहा धातुसेन चुप हो गया कि अरे बाप रे बाप क्या बोल दिया मैंने, क्योंकि अनंत देवी जो है उसकी छोटी रानी है कुमारगुप्त की, और वो अपने पुत्र के लिए जो है अपने पुत्र को युवराज बनाना चाहती है, राजा बनाना चाहती है, तो कई जो है राजनीतिक षड्यंत्र रचती है। तो चूंकि ये बात सुन लेती है, ठीक है, तो अनंत अनंत देवी जो है वो, हाँ, अनंता देवी का चुपचाप प्रवेश हो जाता है, और धातुसेन जो है भूल गया, उसके बदले उस ब्राह्मण को लिखना था। धातुसेन कहता है कि वह भूल गया, उसके बदले उस ब्राह्मण को यह लिखना था कि राजा लोग ब्याह ही न करें। वो सीधा सीधा लिख देता कि राजा लोग ब्याह ही न करें, क्यों भेड़िए भेड़िए जैसी संतान उत्पन्न होगी? न ब्याह करता न भेड़िए जैसी संतान उत्पन्न होती। वो सीधे ब्राह्मण को ऐसा लिख देना चाहिए था, वो झूठे क्यों लिख दिया कि राजपुत्र जो है भेड़िए होते हैं, और उनसे जो है पिता को सावधान रहना चाहिए। तब अंत अनंत देवी चुपके से प्रवेश किए तो वो जो है सामने आ जाती है और सामने आकर बोलती है आर्यपुत्र की जय हो, यानी कुमार गुप्त को कहती है कि आर्यपुत्र की जय हो। और जब वो बोलती है तो धातु सेन अब डरने लगता है कि ये क्या हो गया, और मुंह बनाकर चुप हो जाता है क्योंकि वो जान जाता है कि तो सुन ली। तो कुमार गुप्त कुमार गुप्त कहता है आओ प्रिय, तुम्हें खोज रहा था। छोटी रानी है ना कुमार गुप्त की, तो कहता है कि आओ प्रिय, तुम्हें ही खोज रहा था। अनंत देवी बोलती है नर्तकियों को बुलवाती आ रही हूँ, नर्तकियों को भी बुलाई हूँ, बुला करके लाई हूँ, साथी लेकर के आई हूँ। कुमार मात्य आदि थे, कुमार मात्य भी थे। मंत्रणा में बाधा बाधा समझ करके, मंत्रणा में मैंने सोचा कि मैं आ जाऊंगी तो बाधा होगा, तो मंत्रणा में बाधा समझकर जानबूझकर देर लगाई, इस मैं थोड़ा देर करके आई हूँ। आपको तो देखती हूँ कि अवकाश ही नहीं रहता, आपके पास तो हमेशा बिजी, आप बिजी ही रहते हैं, आपके पास तो समय ही नहीं रहता है, तो इसीलिए मैं थोड़ा जानबूझ करके देर करके आई हूँ। तो धातु सेन की ओर क्रुद्ध होकर देखती है, और वो धातु सेन की ओर क्रुद्ध होकर के दे, देखती है क्योंकि धातु सेन ही कहता है ना कि ऐसा तो ब्राह्मण को ऐसा लिखना चाहिए कि राजा को विवाह ही नहीं करना चाहिए। तो इस बात से वो सुन करके वो क्रोधित होती है, तो क्रोध से उसकी ओर देखती है। तो कुमार गुप्त बोलता है जाने दो, वह अबोध विदेशी हसोड़ है। वो मजाक मजाक वाली बात ही करता है, वो हसोड़ है, विदेशी हसोड़ है, अबोध है, उसको ज्ञान नहीं है कब क्या बोलना है, उसकी बात को बुरा मत मानो। अनंत देवी कहती तब भी सीमा होनी चाहिए। अरे ठीक है, विदेशी हसोड़ है, अबोध है, लेकिन फिर भी क्या कुछ भी बोलेगा, उसकी भी कुछ सीमा होनी चाहिए ना। तो धातु सेन बोलता है चाणक्य का नाम ही कौटिल्य है। <laughs> फिर उसी बात पे आता है, कहता है चाणक्य का नाम ही कौटिल्य है, उनके सूत्रों की व्याख्या करने जाकर ही यह फल मिला है। अब उनके सूत्रों की अगर व्याख्या मैं ऐसा व्याख्या नहीं करता तो ये फल मुझे नहीं मिला होता। क्षमा मिले तो एक बात और पूछ लूँ। कहता है कि अगर मुझे माफ़ी मिले, क्षमा किया जाए मुझे, तो एक और बात पूछ लूँ, क्योंकि फिर इस विषय का प्रश्न न करूँगा, उसके बाद इस इस विषय पर प्रश्न ही नहीं करूँगा। तो अनंत देवी कहती है पूछ लो, पूछो क्या पूछना है।
तब धातुसेन कहता है, यानी उसने अर्थशास्त्र लिखा है चंद्रगुप्त ने, अरे सॉरी चंद्रगुप्त कहते हैं, कौटिल्य ने, चाणक्य ने। तो धातुसेन क्या कहता है कि उसके अनर्थशास्त्र में विषकन्या का, और यहीं पर रुक जाता है, रुकता नहीं मतलब बोल रहा होता है। अनर्थशास्त्र कह दिया, चूंकि व्यंग बोलता है थोड़ा, तो अर्थशास्त्र को अनर्थशास्त्र कह दिया। कह रहा है कि धातुसेन उसके, धातुसेन कहता है कि उसके अनर्थशास्त्र में विषकन्या का, यानी उसका भी जिक्र किया गया है कि विषकन्या। तो कुमार गुप्त जो है वो डांट देता है, बीच में ही डांट देता है, चुप रहो, क्या फालतू बकवास कर रहे हो, है कि नहीं। और नर्तकियां तभी जो है नर्तकियां गाती हुई प्रवेश करती हैं। नर्तकियां क्या करती हैं, गीत गाती हुई प्रवेश करती हैं। गीत कैसे है तो ये देखिए, थोड़ा सा मैं आप लोगों को सुना देता हूँ, स्क्रीन पे लिखा हुआ है, न छेड़ना उस अतीत स्मृति से, ठीक है, न छेड़ना उस अतीत स्मृति से खींचे हुए बिन तार कोकिल, न छेड़ना उस अतीत स्मृति से खींचे हुए बिन तार कोकिल, करुण रागनी तड़प उठेगी, करुण रागनी तड़प उठेगी, सुना न ऐसी पुकार कोकिल, सुना न ऐसी, ऐसी कोकिल, ऐसी पुकार सुना कि करुण रागनी तड़प उठे। हृदय धूल में मिला दिया है, हृदय धूल में मिला दिया है, उसे चरण चिन्ह सा किया है, खिले फूल सब गिरा दिया है, न अब बसंती बहार कोकिल, न अब बसंती बहार कोकिल। सुनी बहुत आनंद भैरवी, विगत हो चुकी निशा माधवी, रही न अब शारदी कौरवी, न तो मगा की फुहार कोकिल। न खोज पागल मधुर प्रेम को, न तोड़ना और के नेम को, बचा बिरह मौन के छेम को, कुचल अपनी सुधार कोकिल, कुचल अपनी सुधार कोकिल। अब यहाँ जो है ये दूसरा अंक भी हमारा क्या होता है, समाप्त होता है। अब यहाँ से जो है दृश्य फिर बदलता है, पट परिवर्तन होता है, और यहाँ जो दृश्य अब स्टार्ट होने वाला है ये कह सकते हैं तीसरा दृश्य है। प्रथम अंक का अब ये कौन सा दृश्य चलने वाला है, पहला हो गया, दूसरा हो गया, ये तीसरा चलने वाला है। तो तीसरे दृश्य को हम जो है देखिए, पहले अंक में जो है सात दृश्य हैं, तो सातों दृश्य को हम लोग देखेंगे। थोड़ा पहला अंक बड़ा है, तो एक घंटे की ये क्लास हो चुकी है, वीडियो हो चुका है, तो इतना ही रखते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी लोगों को वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।